गुजरात दंगों के आरोपी जिसमें डाई तीन हजार के करीब लोग मारे गए उनको कानून की धज्यां उड़ाते हुए ही जस्टिस लोया का की हत्या करवाते हुए उन्हें दोश्मुक्त बना दिया गया जो आज सत्ता में है तड़ी पार लोग हत्यारे लोग उन लोगो सबसे वड़े क्रिमनल लोग उन लोगों को भी तो कानूनी रूप से ऐधिया गया वरी कर दिया गया लिए सरकार Loren की ऑर ईपिस्टा की और क्रिमिनलम की है आप सरकार से क्या उंभी गर सकते हैं जिसके साथ आठ दस लोगों ने सामुई बलातकार किया उसकी मां के साथ किया ऐसे अत्यारे और रेपिस्टों का आच्रण कैसे अच्छा हो सकता है भई नमश्कार पूजा आप देख रहे हैं जनीत आवाज इस में मौझूद हूँ दिल्ली के जन्तर मंतर पर यहां क्या कुछ होता रहता है आप लोगों को पता ही है यहां पर आज जो प्रोटेस्ट हो रहा है वो बिल्किस बानों के लिए हो रहा है और क्यों हो रहा है इनी से अ भारत के अमरित महुत्सव के नाम पर जब प्रदान मंतरी लाल किले से खड़े होकर आंसुब आते हैं महिलाओं के लिए कि मुझे बड़ा दरत है मेरी महिलाओं पर बड़े अचार होते हैं और 20 साल पहले जो एक महिला के साथ हुआ उसके घर के आठ सदस्यों को उसके साम पहिक बलातकार किया उसके बावजूद भी उन अत्यारों को उन रेपिस्ट को यह उसी दिन जब यह आसु बारे घड़िया ली तब ही तब ही गुजरात सरकार जेल से बाहर निकाल देती है जिस जिन अपरादियों को जेल में पहुंचाने के लिए उस बेचारी ने 20 साल अपने पैर रगड़े अपने आपको बरबाद किया 20-30 जगे पर उसने घर बदले क्योंकि उसके उपर दमकिया आती थी उसके उपर मौत के बादल मंडरा रहे थे उसने लगातार संगर्ष किया लेकिन उस संगर्ष का परिणाम अब थोड़ा सा निश्चिंद हो के अपन पूरे देश में लागू होते हैं और गुजरात मौडल के तहट उन्होंने उन अपराधियों को जो सजा याफ्ता थे सुप्रीम कोड़ सी बी आई और सारे कोड़ जिन्होंने उनको सजा दी थी उन सब को धता बताते हुए चार-पांच लोगों की कमेटी ने उनको दोश दिल जानता है कि बच्चे को कांटा भी चुबे कितना दर्द होता है और उस माने अपनी बच्ची को सामने मरते हुए देखा था और ऐसे हत्यारों को जब जेल से रिहा कर दिया जाता है वो भी अमरित माउटसव के दिन उसी के विरोध में आज हम जंतर मंतर पर रेकत्रि बिलकुल उडाई जा रही है देखिए कानून की दज्ज्यां उडाते हुए ही गुज़रात देंगों के रोपी जिसमें र 30,000 के करीब के अगे साजिश की गई है कोई अपराद नहीं है तिस्ता सीतलवाड जैसे लोगों को जिनों ने इसके खिलाफ अबाज उटाई उन्हें तो जेल में डाल दिया और जो अपरादी थे उन्हें सत्ता सौंप दी गई तो यह कानून नहीं तो किया यह किसी और ने थोड़ी किय है लगातार दूसरी बार ऐसा फैसला गुजरात से सुनने में आया है जिसमें इस तरीके की कारवाई करते हुए उनको रिहा कर दिया गया ऐसे ही जो आप भी सीतलवाड का बता रहे है वो भी उसमें भी ऐसा ही कुछ हुआ तो यह लगातार ऐसा क्यों हो रहा है वो भी ऐस चालिस लोगों में से 300 लोगों के अगेंस्ट हत्या बलातकार फिरौती और यह लैंड लैंड ग्राबिंग के मामले हैं और इनको जीतने के लिए जो तमगा मिला होता है वो क्रिमिनल का मिला होता है जो क्राइम जितना बड़ा क्राइम उतनी जीत की गारंटी आप देख र सबसे सब्सक्राइब करेंद लोगों नहीं सबसे बढ़ातकी माँ जो एकलक में केषिए फ्रदानीबर यह ते कंट में पहुंच जाए और जाए लिए अच्छा बता रहे हैं कि उन्होंने जो है वहां पर आच्रण अच्छा रखा इसलिए हाँ अब मैं मर्डर करके जेल में चली जाओं और दो-चार दिन चुपचा बैठ जाओं तो मेरा आच्रण अच्छा हो जाएगा लेकिन जिसका मर्डर जिसके आदमी के जिसके घर का अच्छा हो सकता है गंगा जीटा सारे के लोग ऐसे अत्यारों के साथ खड़े होते हैं जो उनका प्रोटेक्शन कर रही है अब आपने का सरकार में बैठे हैं रेपिस्ट हैं इस तरीके के तो फिर वह लगातार क्यूंद रहे हैं लगातार वो जीत भी रहे हैं देखिए जीतने के तो बहुत सारे कारण है सबसे बड़ा कारण तो यह है कि हमारा यह समाज जातियों में धर्मों में बढ़कर इतना खोकला हो चुका है कि यहां एक दलित के बच्चे ने अगर मटके से पानी पी लिया और अत्या कर दी गई उसे उस अत्यारे को बचाने के लिए तरह समाज में अल चलो रही है लेकिन उस बच्चे के उपर उसके मापाप को किस तरहुसे प्रताडित किया जा रहा है या प प्रतावर्ω양 में सब्सक्राण रहा exploring रहे हैं अैस आत्पर कब संख्या में जो है बहुत कम समख्या में दिख रहे हैं वहीं अगर जब कनहीया लाल जैसे मामला सामने आता है तो यहाँ पूरा संसद मार्ग पूरा यह जंतर-मंतर भर जाता है कहीं न गहीं आप लोगों की भी कमी है हाँ बिल्कुल हमारी कमी है कि हम सच को समाज के अंदर प्रचार भी रहता है जूटे लोगों के पास धनबल भी रहता है सब्सक्राइब होता है और हमारा सच में विश्वास है हम इंसानियत और सच्चाई की लड़ाई चाहे थोड़े हैं लेकिन हमेशा लड़ते रहेंगे लड़ते रही है यहां पर जंतरमंतर पर आते रहिये कम भीड में देखते रहिये कुछ नहीं होना है सरकार तो जीती जा रही है दोजार चौबिस में भी आने वाली है ये क्या कम हो रहा है कि आप हमारी आवाज को जन जन तक पहुचाने का काम कर रहे हैं और सत्ताय आती जाती रहें लेकिन समाजिक परिवर्तन के बिना सत्ता परिवर्तन का कोई लाब होने वाला ही नहीं है। के उब्स दरारों को और चोड़ा कर रहे हैं। कॉंग्रेस भी उसी शिटत से लगी है बीजे भी भी लगी है दूसरे दूसरी पार्टियां भी लगी है यह सजा मुक्त करने से नहीं बाज आए ऐसे घरघर तिरंगा तो सबके दिलों में है किसी देश के विश्व के ऐसा आपने सुना है कि वह उस देश के राष्टे द्वज को पैरों में कुचल रहे हैं यह लोग मैंने देखा है कि फटे हुए तिरंगे इधर उधर पड़े हुए यह इनोंने तिरंगे का सम्मानी अपमान करवाया है उस तिरंगे को भूखे पंचा दिया है इनके लिए डूब मरने की बात है नंक्या नाम यहां लगातार्म आवास बुलंद करते लगा देंगे बहुत बहुत शुक्रिया भी हमारे साथ थी मैं उन्होंने बताया किस तरीके से बिलकिश बानों के साथ दरिंदों ने इतना घिनोना कृत्ति किया कि आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते हैं प्रेगनेंट थी उस स्थिती में भी किसी को तो दया आ जाती है ये इस महिला का रेप हुआ है जिसका अंदाजा नहीं लगा सकते हैं सोच ये पूरे जो जो बनाया होता है ईक धांचा होता उसकी धज्जिया उडाई गई है पूरे ग्यारा रेमिस्ट जो छोड़े गए हैं सोचिए उनको उनके गले में माला डाली जा रही है यह भारत देश है जिसमें तिरंगा लहराता है 15 अगस्त को खड़े होकर परधान मंतरी मोधी जी लाल किले से भाशन देते हैं महिलाओ के लिए जो बोलते हैं कि महिलाएं हमारे देश की स्त्री है हमारे देश की जो है नारी है और उनसे ही हमारा गर्व है सम्मार है लेकिन यहां देख तो सोचिए आप विश्व गुरु देश में रह रहे हैं तो ऐसे विश्व गुरु देश में रहकर आप अंदाजा लगाईए कि किस तरीके से यहां पर इस्त्रियों का सम्मान किया जाता है इसी किसा आप दिखतरी जनितावाद मेरे सही होगी कैमरामेन के साथ में पूजा जंतर में तर दिली